दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी अक्सर ये कहते हुए नजर आते हैं कि उनके नेता, उनके मंत्री, उनके तमाम लोग, यानी कि पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी का चाल चरित्र जो है वो ए वन है, संस्कारी पार्टी है, बाकी पार्टियों की तरह नहीं है। उनके पार्टी में सारे संस्कार से भरे हुए हैं। हालांकि आप कुलदीप सिंह सेंगर, चिन्मयानंद जैसे लोगों का नाम सुनते हैं तो BJP किस तरीके की पार्टी है वो अक्सर आरोप लगाया जाता है विपक्ष की तरफ से कि जो संस्कार की दुहाई BJP देती है उन संस्कारी पार्टियों में कैसे चिन्मयानंद, कुलदीप सिंह सेंगर जैसे लोगों से जो है भरा पड़ा है और फिर BJP उसे अपनी पार्टी से निकालती भी नहीं है, उसको छत्र छाया देती है। जब छीछा लेदर चारों तरफ से होता है, जब विपक्ष आवाज़ उठाता है, पीड़ित परिवार आवाज़ उठाता है, तब अश्ता पश्ता कर कुलदीप सिंह सेंगर को निकाला जाता है पार्टी से। तो ऐसे नेताओं से भी BJP जो है, BJP में नेता जो है वो भरे हुए हैं दोस्तों, जिस पर हमेशा जो BJP कहती है कि हमारी पार्टी में संस्कारी लोग रहते हैं, हमारी पार्टी में ऐसे लोग नहीं हैं जो महिलाओं को छेड़ दे, महिलाओं के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल करे, महिलाओं को प्रताड़ित करे। खुद प्रधानमंत्री मोदी लाल किले से महिला सुरक्षा की बात कर रहे थे, नारी शक्ति की बात कर रहे थे, लेकिन एक वीडियो दोस्तों इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही है, जहां पर नारी शक्ति, महिला सुरक्षा, महिलाओं के साथ किस तरीके का बर्ताव होता है हमारे नए भारत में, वो साफ तौर पर नजर आ रहा है। इस वीडियो को भारत समाचार की तरफ से ट्वीट किया गया है, जिसमें आरोप लगाया जा रहा है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी के एक नेता जो हैं राह चलते हुए महिला को छेड़ रहे थे और फिर महिला ने उनको ऐसा छेड़ा, ऐसा छेड़ा कि इस वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा है दोस्तों। जी हाँ, महिला ने इनको जबरदस्त तरीके से पीटा है, इनकी जबरदस्त तरीके से धुलाई की है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी का संस्कार जो है वो साफ तौर पर नजर आ रहा है कि महिलाओं का सम्मान करने के लिए, महिलाओं को सुरक्षित रखने के लिए जो बातें कही जाती है, जो बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं, वो कैसे खोखले नजर आते हैं जब BJP नेताओं पर ऐसे आरोप लग रहे हैं। इस वीडियो को भारत समाचार की तरफ से ट्वीट करते हुए लिखा गया दोस्तों कि सिद्धार्थनगर भाजपा नेता को महिलाओं ने बीच चौराहे पर पीटा, महिलाओं से अभद्रता कर रहे थे। भाजपा नेता का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एक अन्य महिला बाइक तोड़ती नजर आ रही है। सदर स्टेशन रोड का बताया जा रहा है ये मामला, सिद्धार्थनगर, जी हाँ सिद्धार्थनगर का ये मामला है।
और सदर स्टेशन के पास महिला को छेड़ने का मामला सामने आया, जहां पर महिला गिरेबान पकड़कर, कॉलर पकड़कर भारतीय जनता पार्टी के इस नेता को जबरदस्त तरीके से पीटती हुई नजर आ रही है। इसी वीडियो को दोस्तों अहमद कबीर नाम के यूजर ने भी ट्वीट किया है और लिखते हैं कि उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर में भाजपा नेताओं को महिलाओं से अभद्रता करने के आरोप में महिला द्वारा बीच चौराहे पर पीटा गया है। किस तरीके से महिला के साथ अभद्रता कर रहे थे, छेड़ रहे थे, तो इनको ज़बरदस्त तरीके से महिला जो है वो पीटना शुरू कर देती है और फिर जब पता चलता है कि कौन है तो भाई BJP के नेता है। तो इस तरीके से कई ऐसे लोगों का नाम है दोस्तों जहां पर BJP से ही लिंक जुड़ा हुआ आता है। कभी गाजियाबाद वाला मामला देख लीजिए कि त्यागी जो है वो कैसे महिलाओं को सोसाइटी के अंदर गाली गलौज और अभद्रता करते हुए नजर आ रहे थे, उनसे बदतमीजी करते हुए नजर आ रहे थे। तो वो मामला भी काफ़ी सुर्खियों में रहा। हालांकि BJP ने उससे भी किनारा कसा, कहा कि वो BJP को मानता है लेकिन BJP उसे नहीं मानता है। लेकिन उसकी रसूख इस कदर थी दोस्तों, इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी वगैरह सब बनाई, जब परत दर परत उस शख्स के बारे में पता चला, त्यागी के बारे में, कि वो कितना रसूख वाला है। पुलिस प्रशासन भी उसके सामने जो है ज़्यादा कुछ नहीं बोलती थी, पुलिस प्रशासन का वो रौब दिखाता था, लोगों को डराता था, धमकाता था। लेकिन जब ये पूरा मामला खबर सामने आया तो BJP ने इससे किनारा कसा। लेकिन अब एक बार फिर से ये जो वीडियो सामने आ रहा है, जो भारत समाचार और तमाम यूजर्स शेयर कर रहे हैं और देख बता रहे हैं कि कैसे जो है इस चाल चरित्र और संस्कारी पार्टी के संस्कारी नेताओं का देखिए कि महिलाओं को अभद्रता कर रहा था, महिलाओं के साथ बदतमीजी कर रहा था और उस महिला ने किस तरीके से इनकी खैरियत ली है वो साफ तौर पर जग जाहिर हो रहा है। और सोशल मीडिया पर इस वीडियो को धड़ल्ले से शेयर करके पूछा जा रहा है कि अब कहाँ गए संस्कार, कहाँ गए संस्कारी लोग जो बार बार कहते हैं कि संस्कारी पार्टी हमारे पार्टी में ऐसे लोग नहीं रहते हैं, ऐसे लोग बसते नहीं हैं। लेकिन हमेशा दोस्तों कहीं ना कहीं से ऐसी खबरें ज़रूर सामने आ जाती है जहां पर मारने, पीटने, अभद्रता करने, मॉलेस्ट करने की खबर निकलकर जो है धरी के धरी आपके सामने है, फ्रंट पे है कि कैसे जो है महिलाओं को मोलेस्ट किया जाता है, कभी कभी उनको छेड़ दिया जाता है, कभी रेप का मामला आ जाता है। तो ऐसी बहुत सारी जो है इश्यूज दोस्तों, ऐसी बहुत सारी खबरें सोशल मीडिया के माध्यम से सामने आती है। हालांकि मीडिया इस पर पर्दा डालने के लिए हमेशा खड़ा रहता है, मीडिया जो है वो इस पर चर्चा नहीं करेगा। हाँ, अगर यही कोई विपक्ष का नेता कर रहा होता तो अभी तक उसको लेकर क्या-क्या खबरें चली होती, किस तरीके से जो है चीज़ें नज़र आती। लेकिन अफसोस की बात कि यहाँ पर पक्ष विपक्ष, हिंदू मुस्लिम के अलावा और कुछ नहीं दिखाया जाता है। लोगों को ये अवेयर नहीं किया जाता है कि भाई जो गलत कर रहा है उसके साथ नहीं बल्कि उसके खिलाफ खड़ा होना है, आवाज़ उठाना है। लेकिन अफसोस की बात ये सब मीडिया में कहाँ दिखाया जाता है, नहीं बताया जाता है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।